नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। मैं हूं Karnal से केसी आर्य। हमारे साथ हैं कविता गोयत, जो कि एशियन गेम्स के ब्रॉन्ज मेडल उनके पास है और वहीं उन्होंने ऑल इंडिया पुलिस में भी उन्होंने मेडल जीते हैं। हमारे साथ हैं मैडम, आपको वुमेन डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। क्या कहेंगे आप, जो आपने उपलब्धि की है तो उसके लिए आप मतलब
Thank सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं Women's Day पे ये कहना चाहूँगी कि जब मैंने स्टार्ट किया था बॉक्सिंग में तो दो हज़ार तीन में मैंने स्टार्ट किया था, तो इतनी अपॉर्चुनिटी नहीं थी गेम में। और आज के टाइम में देखें तो देखो सरकार भी हमें बहुत सारा प्रोत्साहन दे रही है, बहुत पैसा भी मिला है, जॉब भी मिली है और बहुत सारे आजकल नर्सरियाँ भी हैं, एकेडमी भी हैं, तो उनको भी काफ़ी सपोर्ट कर रही है सरकार। और जितने बहुत अच्छे लेवल पे हमें जॉब भी मिली है, तो हम मतलब Women's Day पे मैं यही कहना चाहूँगी कि हर लड़की को गेम में पार्टिसिपेट करना चाहिए। इससे हमें सेल्फ डिफेंस में भी काफ़ी काफ़ी <clears throat> वो मिलता है प्रोत्साहन। और मैं अपनी लाइफ ही बताऊंगी कि जैसे मैं पहले गेम से पहले क्या थी, तो गेम से पहले मुझे बिल्कुल बाहर निकलने में भी बहुत डर लगता था और घर वाले भी यही कहते थे कि मतलब लड़कियों का बाहर निकलना ठीक नहीं है, तो काफ़ी मतलब स्टार्टिंग में दिक्कतें हुई थी। लेकिन जैसे ही मैंने गेम में एंट्री करी काफ़ी अच्छा चलता रहा मेरा गेम। तो जैसे ही मैंने मेडल जीते तो घर वाले भी बोले कि भी कुछ अच्छा करेगी गेम में, तो उनको भी काफ़ी अच्छा लगने लग गया। तो बहुत मतलब अच्छा लगा कि एक मतलब घर में दबी हुई लड़की बाहर निकली तो बहुत कुछ सीखने को भी मिला। और बहुत मतलब जैसे कभी हम जवाब भी नहीं दे सकते थे किसी को, तो गेम में आने के बाद ऐसी कोई चीज़ नहीं थी, कभी किसी से डर भी नहीं लगा। और मतलब मैंने सबसे ज़्यादा हाईएस्ट अचीवमेंट मेरी एशियन गेम्स है दो हज़ार दस, जो मैं कभी भी नहीं भूल सकती। और मेरा दस साल का इसमें काफ़ी मेहनत लगी थी। और
तो आपने का जो है कहाँ कहाँ पर जो है खेल खेला है और जैसे कौन कौन से मेडल आपके जो उसमें आए हैं?
हाईएस्ट अचीवमेंट मेरी दो हज़ार आठ से इंटरनेशनल टूर्नामेंट में स्टार्ट हुई थी, जो दो हज़ार आठ में मैंने एशियन में चैम्पियनशिप में सिल्वर मेडल जीता था। उसके बाद दो हज़ार नौ में मैंने इंडोर एशियन गेम्स में गोल्ड लिया था। फिर दो हज़ार दस में एशियन गेम्स में ब्रॉन्ज लिया था और उसके बाद दो हज़ार ग्यारह में एशिया कप में ब्रॉन्ज मेडल था। तो कंटिन्यू मेरी दो हज़ार सत्रह तक अचीवमेंट रही है इंटरनेशनल टूर्नामेंट में। अभी हाल ही में दो हज़ार सत्रह में मैंने ट्रेनिंग कंपटीशन भी खेला था और एक टूर्नामेंट भी खेला था दो हज़ार सत्रह में सर्बिया में, जिसमें ब्रॉन्ज मेडल लिया था। उसके बाद मेरी गुड़िया हो गई थी, तो थोड़ा सा लॉकडाउन भी हो गया था, इस वजह से थोड़ा ब्रेकडाउन हो गया था गेम में। अभी मैं कंटिन्यू कर रही हूँ, दोबारा अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट की है मैंने।
तो कविता, आपका जो भविष्य का सपना क्या है और कितनी बड़ी ऊंचाई जो है हासिल करना चाहेंगे?
सपना तो मेरा बहुत कुछ था भी, अभी ये लगता है कि देखो अगर हमारे मन में सपने हैं तो उनको कोई तोड़ नहीं सकता, थोड़ा टाइम लग सकता है। थोड़ी सी मतलब फैमिली में बच्चे भी थे साथ में, उनको साथ में देखना, साथ में जॉब करना, प्रैक्टिस करना थोड़ा डिफ़िकल्ट है, बट ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो हम प्राप्त नहीं कर सकते। तो मेरी भी यही है कि अपनी ज़िंदगी में लगे रहो, कभी ना कभी तो सफलता मिलती है।
तो आपके पारिवारिक जो है हिस्ट्री क्या है कि कैसे आपने छोटे परिवार से बड़ा जो है मुकाम हासिल किया?
देखिए, स्टार्टिंग में मेरा छोटा भाई है पवन गोयत, तो वो गेम में जाता था, तो इत- उस टाइम किसी को नॉलेज नहीं थी। पापा कबड्डी प्लेयर थे तो इतना नहीं सोचते थे कि मतलब कुछ फैमिली के हालात ऐसे थे तो बाहर जाने में थोड़ा सा ये रहता था, भाई लड़की है, कभी कोई कुछ कह ना दे, और मतलब हाइट वगैरह भी ठीक थी तो थोड़ा सा उनको डर भी रहता था कि भाई कोई ऐसी प्रॉब्लम ना क्रिएट हो जाए। तो जैसे ही भाई ने बोला तो उनको उनको लगा कि हाँ लड़की हाइट में भी ठीक है, वेट भी ठीक है, और भाई के कोच ने कहा था।
तो फाइनेंशियली भी दिक्कत आई है कोई?
हाँ, फाइनेंशियली तो बहुत ज़्यादा आई थी, लेकिन मेरी मेरे साथ मेरी फैमिली का काफ़ी सपोर्ट रहा है। तो जैसे देखो आज के टाइम में तो स्पॉन्सर भी काफ़ी हैं, उस टाइम तो कोई स्पॉन्सर भी नहीं होता था। तो अगर हमें स्टार्टिंग से स्पॉन्सर मिले तो बच, बहुत सारे बच्चे आगे निकल सकते हैं। तो ये हमारे देश में काफ़ी प्रॉब्लम है, बहुत सारी ऐसी बॉक्सिंग रेसलिंग इनमें तो ऐसे ही बच्चे जाते हैं जो थोड़ा सा गरीब परिवार के होते हैं। तो
तो यहाँ पर पुलिस में आप कैसे आए आए और कौन सा पद आपका?
पुलिस में मैंने दो हज़ार दस में एशियन गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल लिया था, तो हुड्डा साहब ने हमें अपनी अचीवमेंट बेस पे डायरेक्ट सब इंस्पेक्टर लगाया था। अभी हाल ही में मैं सितंबर दो हज़ार बीस में इंस्पेक्टर के पद पे भी हो गई हूँ। लेकिन फिर भी ही थोड़ा सा मेरे मन में एक क्वेश्चन रहता है कि दो हज़ार छह में मेरे को जो गीतिका जाखड़ थी उनको डी एस पी लगाया था, तो वही मेडल हमारे भी उसी गेम में थे।
डी एस पी
लेकिन सरकार की बार बार ये जो पॉलिसी बदलती है उसमें खिलाड़ियों को काफ़ी तकलीफ़ होती है।
नुकसान हो,
हमारी एक ही, मेरा यही मानना है कि एक ही पॉलिसी हो ताकि एक प्लेयर अपने माइंड में सेटअप करे कि उस मेडल लेंगे वो लेंगे तो फिर हमें ये ये नौकरी मिलेगी।
एक बराबर तरक्की।
तो कई बार इन चीज़ों में बड़ी प्रॉब्लम आती है। एक ही पॉलिसी निर्धारित की जाए तो प्लेयर काफ़ी खुश रहेंगे इस चीज़ से।
तो ये थे हमारे साथ कविता गोयत, जिन्होंने एशिया गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ और भी कई उनके पास मेडल जीते हैं। उनके अच्छी जो है काफ़ी उन्होंने मेहनत की है और उनका अब सपना है कि आगे और भी जीवन में तरक्की की जाए और अब बड़े गोल्ड मेडल लाने का सपना है। और उनका यही कहना है कि सरकार की जो पॉलिसी है, उनको उनके जो साथी हैं उनको बड़ा रैंक दे दिया गया है, वो डी एस पी रैंक तक चले गए, परंतु उनको जो है इंस्पेक्टर अभी रखा हुआ है। कहीं ना कहीं उनका भी सपना है कि वो भी एक बड़े अधिकारी के रैंक पर जाएं, पद पर जाएं, उसके बाद ही कहीं ना कहीं वो अब मेहनत कर रहे हैं। बीच में लॉकडाउन के कारण काम रुक गया था, परंतु दोबारा से उन्होंने मेहनत करना शुरू कर दिया और अपने जो ख्वाब हैं वो पूरा करने की उनकी अपनी जिद है। Karnal से के सी आर्य, Punjab Kesari टीवी।